माइन्ड मेकर्स पर आपका स्वागत है मैं हूँ धीरज कुमार और आज हम बात करेंगे भारत के द्वारा अमेरिका से खरीदे जाने वाले MQ-9 रीपर आम ड्रोन्स के बारे में भारत के प्रधान मंत्री नर्ण्द्र मोदी और अमेरिका के राष्टपती जो बाइडन ने डिफेंस सेक्टर से संबंधित एक बड़ा निर्णय लिया है बताया जा रहा है कि प्रधान मंत्री के द्वारा पिछले दिनों संपन किये गए अमेरिका के दौरे के बाद भारत अमेरिका से जेनरल एटॉमिक MQ-9 रीपर आम ड्रोन्स खरीदेगा बतादें कि इस बात की जानकारी अमेरिका के वाइड हाउस के द्वारा दी गई है वही प्रधान मंत्री नर्ण्द्र मोदी का अमेरिका का दौरा 21 जून से लेकर 24 जून तक चला था जिसके अंतरगत उ भारत की रास्क्रिय सुरक्षा और सर्वीलियन्स कैपविलिटीज अगले अस्तर पर चली जाएगी जिससे भारत हिंद महासागर के शेत्र के साथ साथ चीन से साज़ा किये जाने वाले सभी सीमावरती शेत्रों में सशक्त रूप से उभर कर सामने आएगा सूतरों के द्वारा बताया जा रहा है कि मोदी और बाइडन के द्वारा इस MQ-9 Sea Guardian Reaper ड्रोन के डील को लेकर मंजूरी मिल चुकी है बतादें कि इस ड्रोन को General Atomics के द्वारा निर्मित किया गया है वहीं इसके अलावा एक नए Defense Pact को भी लाया जाएगा जिसके तहत अमेरि शिप्यार्ड पर रेपेर हो सकेंगे वहीं 15 जून को भारत के रक्षा मंतराले के द्वारा 30 MQ-9B Predator Arm Drone को अमेरिका से खरीदने की भी मंजूरी मिल गई थी हालां कि खबरे ये भी आ रही है कि भारत और अमेरिका के बीच होने वाले Reaper Drone का ये डील 3 बिलियन डॉलर के आक खड़े को छुएगा MQ-9 Reaper Drone 8 Laser Guided Missile को कैरी करने की शमता रखता है इसके साथ ही ये Air to Ground Missile को भी ऑपरेट कर सकता है बतादे कि General Atomics के द्वारा निर्मित किया गया ये MQ-9 Reaper Drone 500 प्रतिशत से भी अधिक पेलोड को कैरी कर सकता है जबकि MQ-1 Predator की तुलना में इस ड्रोन का होर्सपावर 9 गुना अधिक है MQ-9 UAV Warfighter के लिए Long Endurance, जवर्दस्ट Servillian शमता और बहतर Strike Capability प्रदान करता है बताया जा रहा है कि MQ-9 Reaper Drone बहुत ये Advanced तकनीक पर डिजाइन किया गया है जिसे General Atomics Company ने अपने द्वारा निर्मान किये गए Predator RPA के आधार पर इसमें कई न पर Unmanned Aircraft System अलग-अलग मिशन के तहत उपयोग में लाया जाने वाला काफी प्रभावशाली Drone है जो Hunter Killer, Intelligence और Surveillance शमताओं के साथ साथ Reconnaissance ISR सिस्टम से लैस है जो इसे Combat Commander भी बनाता है बतादे कि ये Drone सिस्टम अपने Target को काफी आसानी से Track करने में सक्षम माना जा रहा है इस वीडियो पर आपकी क्या आरा है आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं साथ ही इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें